आईटेएडीके सर योडूब चैनल में आप सभी प्रशिक्षनारतियों का हारदिक सवागत है आज हम चर्चा करेंगे इलेक्ट्रिकल विविन परकार के बल्बू के बारे में आज अपने पास विविन परकार के लेंप हैं और कौन सा लेंप का उप्योग कहा किया जाता है कौन सा लेंप किस परकार का लेंप आता है उसके बारे में आज चप्चा करें अपन करते हैं छोटे छोटे बल्बों से बड़े बल्बों की और बढ़ते हुए करम में यह जो बल्ब है इसको बोलते हैं LED बल्ब क्या बोलते हैं LED बलब इस बलब को किस परकार की होल्डर में फिट किया जाता है होल्डर देना यह बैटन होल्डर बैटन होल्डर के अंदर दो पिन कटी होती है और उन पिनों के अंदर जो लेंप के बहार दो पिन निकड़ी होती है उसको इसमें फसाद यह दोता है इसमें दो वायर कनेक्ट होते हैं फेज और न्यूट्रल इनको अपन फेज और न्यूट्रल सप्लाई से कनेक्ट करेंगे तो लेम जलने लग जाता है और दूसरा अपना लेम प्रेगा तंगस्टन फिलामेंट लेम यह है तंगस्टन फिलामेंट लेम इसमें भी LED लेम की तरह ही यह पिन होती है और इन पिनों को इस होल्डर में फसा दिया जाता है और इसके अंदर दो पिन निकली होती है एक न्यूट्रल की एक फिज की दो इन से टच होता तो लेम यह भी गलो करने लग जाता है तीसरा लेम है अपने पास हेलोजन लेम यह है हेलोजन लेम यह बोक्स के अंदर फिट है इसको दिखाएं क्या इसको खौलते हैं और लेम को दिखाएं तीसरा जो लेम है इसका नाम है हेलोजन लेम यह हेलोजन लेम है इसके यह इलेक्टरोड है इसको हेलोजन लेम होलडर में पसाया जाता है और इसमें भी डो वायर निकले हुए हैं एक फेजगा दूसरा नोट्रल का यह सप्लाई से कनेक्ट कर देंगे तो हेलोजन लेंब जलने लग जाएगे इन लेंपों का उपियों कहां किया जाता है LED लेंब टंगस्टन फिलामेंट लेंब और हेलोजन लेंब अपने घरों शादी फंक्शन कोई भी कारी करम होता उसमें सामने रोश नहीं हेलोजन लेंब तंगस्टन फिलामेंट लेंब और LED लेंब टो चोथा जो अपना लेंब पूर रहेगा वो रहेगा सोडियम वेपर लेंब यह सोडियम वेपर लेंब इसका उप्योग कहां किया जाता है स्ट्रीट लाइट ओन सडक की जो लाइट होती है उसमें भी किया जाता है और द्योगिल छेतर होता है और द्योगिल छेतर में भी इसका उप्योग रोश ने के लिए किया जाता है इस लेंप में एडिशन इस्क्रू टाइप लेंप होल्डर लगता है वो लेंप होल्डर दिखाना यह है लेंप होल्डर यह अन्य होल्डर की तुलना में अलग है इसमें कौन सा परकार का लगता है एडिजन इस्क्रू टाइप इसको इसमें चूड़ी कटी होती है और चूड़ी को इस होल्डर में इस परकार खशा जाता है ये लेंप कौन से परकार गए है सोडियम वियप पर लेंग अब इसको होल्डर में फसाने से ही ये काम नहीं करेगा इसमें अलग-अलग परकार के अलग-अलग युक्तियां लगती है इसके अंदर एक तो लगता है इसमें चूड़ी क्यों ये लेंप सामने सिंगल फेज एसी सप्लाई से जलते नहीं स्टार्टिंग में इसको स्टार्टिंग में उच्छ करंट उच वोल्डेज की अब शेक्ता होती है तो एक तो लगता है इसमें बलाश जिसको बोलते हैं अपने चोक एक चोक लगता है एक ये इगनिटर लगता है इगनिटर में तीन वायर लगते हैं एक लगता है केपेशित में इनका सयोजन अगले वीडियो में हम करके दिखाएंगे और इसको फिट करके भी दिखाएंगे हमारे पास इसका box है इस box में lamp holder कैसे fit किया जाता है उस lamp holder में lamp कैसे fit किया जाता है चोग का connection कैसे होता है और साथ में इस capacitor को कैसे सयोजित किया जाता है अपने पास इसका box भी है ये lamp भी हो गया और इसका igniter चोग capacitor भी ये सयोजन शंपून सयोजन इस vapor lamp का इससे अगले वीडियो में आपको बताएं इससे अगला lamp है अपने पास mercury vapor lamp ये है mercury vapor lamp ये भी अलग-अलग range में आता है इसकी capacity चार सो वाट दो सो वाट का भी आता है तीन सो वाट का भी आता है चार सो वाट से उच छमता का भी आता है ये अपने पास से चार सो वाट mercury vapor lamp इससे लेंप में भी ये addition screw type lamp holder लगता है इसका lamp holder का है इस लेंप में भी lamp holder कौन सा काम मिलिया जाता है addition screw type और holder के बीच में एक सेयोजन पिन निकली होती है वो तो होती है phase की और जो ये holder होता है इसका जो दात्वी कावरण होता है वो कारिये करता है neutral का इसमें phase और neutral की अलग लग की ये बीच में जो pointer है ये तो हता है phase का और side में जो ये ख़बर होता है इसका ये करता है neutral का का बाकि अन्य ओल्ड रहें जैसे LED है इसके अंदर दोनों phase और neutral के बीच में लगे वे और इन दोनों में जो sodium vapor lamp है और mercury vapor lamp है इन दोनों में बीच वाड़े point में क्या लगता है phase और side में क्या लगता है neutral और साथ में इस mercury vapor lamp में भी एक तो चोक लगेगा और एक केपीशिटर लगेगा इस mercury vapor lamp का चोक ये है और इसके साथ केपीशिटर ये सेनजित करना है अब इसका connection भी आपको sodium vapor lamp के बाद में mercury vapor lamp का भी connection करना शिखाएंगे उसकी testing करना शिखाएंगे कि इस lamp की testing कैसे की जाती है इस चोक की testing कैसे की जाती है केपीशिटर की testing कैसे की जाती है संपून connection का सरकीट डाइग्राम के अनुसार संपून जानकारी हम इससे अगले वीडियो में आपको दे देंगे इसे के साथ में धन्यवाद झाल